Welcome to C A Guru ji classes dot com. आज इस वीडियो में डिस्कशन है TDS एंड TCS की डेट्स से रिलेटेड। बहुत सारे पर्सन्स TDS एंड TCS का काम करते हैं पर वो कंफ्यूज रहते हैं एक तो Dates में, क्योंकि मार्च मंथ में तो वैसे भी Dates अलग होती हैं और साथ ही कंफ्यूजन होती है कि अगर हमने TDS को डिडक्ट लेट करा, TDS की पेमेंट लेट करी या फिर रिटर्न्स की फाइलिंग लेट करी, चाहे TDS की है या TCS की, तो क्या कंसिक्वेंसेज होती है। मैं आपको डिटेल में बता रही हूँ, वीडियो को बिना स्किप किए एंड तक देखना और क्योंकि इंपॉर्टेंट वीडियो है और भी पर्सन्स के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। नीचे शेयर का बटन है, स्क्रीन पे आप देख सकते हैं बहुत सारे कोर्सेज के नाम लिखे हैं। आप हमारे जिस भी कोर्स में इंटरेस्टेड हैं उसके लिए आप आ जाइए C A Guru ji classes dot com पे। यहाँ पे हमारा कोर्सेज, कॉम्बो कोर्सेज और tax updates का टैब है। TDS एंड TCS की डिटेल्ड रिटर्न फाइलिंग सीखनी है, करेक्शन सीखनी है तो course C A Guru ji classes dot com पे अवेलेबल है। बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ। यहाँ मैं आपको ले आई हूँ हमारे आर्टिकल पे जिसमें मैंने सारी चीज़ें कवर करी हैं। आप इसे खुद भी पढ़ना डिटेल में, आपकी सारी कंसेप्चुअल नॉलेज होगी। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में दिया है। अब हम जानते हैं पहले due dates to pay TDS and TCS. तो जो भी पर्सन TDS डिडक्टर है या TCS कलेक्टर है, हम Income Tax की बात कर रहे हैं, मेक श्योर gst के साथ आपको इसे कंफ्यूज नहीं होना क्योंकि gst में TDS बिल्कुल ही अलग है। तो जो भी person TDS and TCS deductor या कलेक्टर है उनको एवरी मंथ, हर महीने का TDS नेक्स्ट मंथ की सात तारीख तक पे करना होता है, TDS भी और TCS भी। जैसे अगर आपने अप्रैल 2024 में TDS डिडक्ट करा तो आप उसको पे करोगे मई 2024 में सात तारीख तक, सेवन तक। ये लास्ट डेट है, आप पहले भी पे कर सकते हो, बाद में करोगे तो Interest एप्लीकेबल होगा। कितना होगा अभी हम जानेंगे। ये तो हर महीने की डेट की बात है, बट मेक श्योर मार्च की TDS डिपॉजिट करने की डेट अलग है, वो आपको पता होनी चाहिए। मार्च मंथ का जो आपने TDS डिडक्ट करा है वो आपको थर्टीएथ अप्रैल तक जमा कराने की ऑप्शन मिलती है। एक्स्ट्रा टाइम आपको मार्च के लिए दिया जाता है सिर्फ TDS के केस में, सिर्फ TDS के केस में TCS की डेट वही रहती है seventh of the next month. तो आप क्लियर हैं कि TDS के सिर्फ मार्च मंथ के TDS को डिपॉजिट कराने के लिए तीस तारीख की डेट है थर्टीएथ अप्रैल, पर TCS की डेट में कहीं भी कोई चेंज नहीं है। एवरी मंथ सेवन तक TCS आपको पे करना ही होता है। बस आप जान रहे हैं TDS return filing की Dates. तो TDS की रिटर्न्स कौन सी है हमारी, twenty four Q, twenty six Q, twenty seven Q. TDS की रिटर्न क्वार्टरली फाइल होती है। अप्रैल से जून आपका फर्स्ट क्वार्टर होता है फाइनेंशियल ईयर का, इसकी रिटर्न जाती है आपकी थर्टी फर्स्ट जुलाई तक। जुलाई से सितंबर क्वार्टर के लिए आपकी रिटर्न जाती है थर्टी फर्स्ट अक्टूबर, अक्टूबर से दिसंबर वाली रिटर्न जाती है थर्टी फर्स्ट जनवरी, और जनवरी से मार्च यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा टाइम मिलता है थर्टी फर्स्ट मई।
ठीक है, ये आपके लिए लास्ट Dates हैं, आप इनसे पहले भी काम कर सकते हो। जैसे जैसे यूटिलिटीज़ ट्रेसेस की वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाती हैं, आप वहाँ पर रिटर्न्स अपनी फाइल कर सकते हैं। ट्रेसेस की जो यूटिलिटी है वो हर क्वार्टर में रिवाइज करी जाती है, उसमें अपडेशन होती है, तो मेक श्योर अपडेटेड यूटिलिटी पर ही हमेशा काम करें। इस तरह के कंसेप्ट हमारे TDS एंड TCS के कोर्स में डिटेल में कवर करे गए हैं। Now for the TCS return, TCS returns की डेट TDS Return की डेट से थोड़ी सी अलग है। पहले क्वार्टर की रिटर्न अप्रैल से जून की, TCS की रिटर्न 15 जुलाई तक फाइल होती है। जुलाई से सितंबर की 15 अक्टूबर, अक्टूबर से दिसंबर 15 जनवरी और जनवरी टू मार्च की रिटर्न जानी है 15 मई तक। तो TCS के केस में कोई भी एक्स्ट्रा टाइम ना तो पेमेंट के लिए है ना ही रिटर्न के लिए। इवन इनकी रिटर्न फाइलिंग की डेट 15 दिन पहले है अप्रॉक्सीमेट TDS Return filing की डेट। अब जानते हैं कि TDS को लेट डिडक्ट करने में या फिर लेट डिपॉजिट करने में या फिर लेट रिटर्न फाइलिंग के केस में क्या-क्या आपको कंसिक्वेंसेस बियर करनी होती है। तो डिटेल्ड आर्टिकल है मेरा, आप इसे डिटेल में पढ़ना, मैं आपको एक ब्रीफ टेबल से सारा बता रही हूँ। बहुत ही ध्यान से समझना क्योंकि बहुत सारे पर्सन्स ना इसमें कंफ्यूज रहते हैं। यहाँ पे तीन कैटेगरी हैं, number one late deduction, number two late filing and number three late payment. तीनों के केस में अमाउंट जो है Late fees का वो अलग है। अब लेट डिडक्शन क्या है, मान लीजिए एक पर्सन का, आ, एक पर्सन के साथ आपने काम किया, बिलिंग की डेट है उसकी 3 अप्रैल 2024, तो इसका TDS आपने कब डिडक्ट करना था, 3 अप्रैल 2024 को ही करना था। आपने इसका TDS कब डिडक्ट किया, 5 मई 2024। तो आपने यहाँ पे TDS की डिडक्शन ही लेट करी। क्या लेट करा, TDS की डिडक्शन। तो इस केस में क्या होगा, tax deducted later than the date it was deductible, late deduction interest is charged. आप पर Interest लगेगा कितना, अमाउंट पेड या क्रेडिटेड, मल्टीप्लाई करना है पीरियड ऑफ Delay से और 1% पर मंथ के हिसाब से यहाँ पे आपके लिए Interest एप्लीकेबल है। यहाँ मैंने अपने आर्टिकल में ही एग्जाम्पल कवर करा है इसका। अमाउंट पेड या क्रेडिटेड है 1 लाख, TDS डिडक्ट था 10,000 होना है इस पर 10% का। डेट ऑफ पेमेंट थी 3 मार्च 2018, डेट ऑफ डिडक्शन थी 3 मार्च 2018, ठीक है, उस डेट तक इनको करनी थी अपनी, अ, जो है डिडक्शन, पर करी कब है, 14 अप्रैल को। पीरियड ऑफ Delay कितना है, 2 मंथ्स का, मार्च में करना था, अप्रैल में किया, तो पार्ट ऑफ द मंथ भी काउंट किया जाता है, तो मार्च का मंथ और अप्रैल का मंथ 2 महीने लेट किया, तो फिर आपने इसको कैसे करना है कैलकुलेट, 10,000 इंटू कितना है Delay 2 मंथ्स का इंटू 1%, कितना बनेगा ये 200 रुपीज।
ये है आपका interest on the late deduction. ठीक है, अब बात करते हैं लेट पेमेंट कर दी अगर आपने सात तारीख को हर महीने आपको TDS जमा कराना होता है, अगर आपने उसको डिले कर दिया तो उसका Interest का रेट अलग है। अब बात करते हैं अगर आपने TDS की पेमेंट ही लेट कर दी, सेवन तक करनी होती है पेमेंट पर आपने लेट कर दी, तो when deductor deposit the TDS after due date of deposit, it is a case of late payment and interest will be charge accordingly. Interest लगेगा on the late payment that will be calculated on the amount which has been paid after the due date from the due date of deduction till the date of deposit. तो आपने जिस डेट को डिपॉजिट करना था उसके बाद जिस डेट को डिपॉजिट करा उस डेट तक का पीरियड कंसीडर करा जाएगा Interest निकालने के लिए। कितने रेट से? ये है rate 1.5%। Interest at the rate 1.5% will be applicable on TDS deposited amount from the date on which tax was deducted to the date on which tax is actually paid. और आपको ये ध्यान रखना है कि फर्स्ट जुलाई 2010 तक ये रेट था 1% पर मंथ, अब इसे 1.5% कर दिया गया है। और TCS के केस में लेट पेमेंट का Interest अभी भी 1% ही है। तो इस बात की आपको पूरी क्लैरिटी रखनी है। और पार्ट ऑफ द मंथ को भी फुल मंथ कंसीडर किया जाता है। तो यहाँ पे मैंने इस आर्टिकल में एग्जाम्पल भी दे दिया है, आप इसको पढ़ लेना। नेक्स्ट है, अगर आपने TDS या TCS की रिटर्न फाइलिंग डिले कर दी तो आपको फिर देनी पड़ती है लेट फीस, वो है टू हंड्रेड रुपीज़ पर डे। हर एक दिन का दो सौ रुपये की लेट फीस है, बट इसकी लिमिट है नॉट एक्सीडिंग द TDS या TCS अमाउंट। मान लीजिए आपका TDS या TCS का अमाउंट ही 500 है तो आपसे पाँच सौ रुपये से ज़्यादा की पेनल्टी नहीं ली जा सकती। ठीक है, लिमिट है पर two hundred rupees per day या फिर जो आपका TDS TCS का अमाउंट है उतना ये लगेगी आपकी लेट फीस। TDS की रिटर्न सीखनी है तो वो मैंने यहाँ पे वीडियो लगा दी है, आप इसको देख के खुद फाइल कर सकते हैं। और हमारा TDS एंड TCS का प्रैक्टिकल कोर्स है, आप आइए, इसमें सारे कंसेप्ट कवर करे गए, इवन TDS ऑन प्रॉपर्टी भी इसमें कवर है। इसका बेनिफिट लेना, इसका स्पेशली लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ। मेरी वीडियो से हेल्प मिलती है तो इसी वीडियो के नीचे सब्सक्राइब का बटन है, या फिर CA Guru ji चैनल पे आए, यहाँ पे सब्सक्राइब का बटन है, इस पर क्लिक कर ले, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है। अब आप अपने ब्राउजर पे ओपन करें C A Guru ji classes dot com. इस वेबसाइट पे हमारे कोर्सेज, कॉम्बो कोर्सेज एक्टिव हैं। कोर्सेज में एनरोल करने के लिए आप आइए, यहाँ पे ट्रेडमार्क का, income tax ITR and TDS, GST course, automation of balance sheet, accounting with Tally Prime, company registration, then हमारे लाइफ टाइम वैलिडिटी के कोर्सेज हैं, सेम ही नाम से हैं, रिकॉन्सिलेशन के कोर्सेज हैं, तो और नाइन नाइन सी, जिस भी कोर्स में आप इंटरेस्टेड हैं आपको उस पर क्लिक कर लेना है। जैसे मान लीजिए आपको इस कोर्स में एनरोल करना है और बस इसको पूरी तरह से कोर्स कवरेज इसकी रीड करके अगर आपकी नीड को ये सेटिस्फाई करे तो आप ऐड टू कार्ट करके इसे बाय कर सकते हैं। हमारे कोर्सेज की हेल्प से बहुत सारे प्रोफेशनल्स अच्छा खासा अर्न कर रहे हैं। आप भी हमारे कोर्सेज का भरपूर बेनिफिट लें। Thank you so much.